CBSE Worldz में आपका स्वागत है। तो आज की इस वीडियो में हम क्लास 10 मैथमेटिक्स का जो Latest syllabus है, जो कि सीबीएसई ने टर्म वाइज रिलीज़ किया है, उसे डिस्कस करने वाले हैं। और इस वीडियो में हम सिर्फ फर्स्ट टर्म को के syllabus को डिस्कस करेंगे, सेकंड टर्म के लिए मैं अलग से वीडियो लाऊंगा। वो इसलिए क्योंकि इस syllabus को एनालाइज करने में काफ़ी टाइम लगा, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें सीबीएसई ने रिमूव की है। ठीक है, अलग-अलग जगह से पता चला, कहीं से एक मेथड रिमूव कर दिया, कहीं से एक्सरसाइज रिमूव कर दी। ठीक है, ये पूरा देखने में और सारी चीज़ें प्रिपेयर करने में काफ़ी टाइम लग रहा था, इसीलिए मैंने सोचा कि पहले फर्स्ट टर्म का वीडियो बना देते हैं, फिर सेकंड टर्म की एक दो दिन में अपलोड हो जाएगी। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम। इसमें आपकी यूनिट्स क्या रहेंगी, जैसे नंबर सिस्टम है ये 6 मार्क्स कैरी करेगा, अलजेब्रा आपका 10 मार्क्स का होगा, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री जो है वो 6 मार्क्स की, इस तरह आपका ज्योमेट्री 6 मार्क्स, ट्रिग्नोमेट्री 5 मार्क्स, मेंसुरेशन आपका 4 मार्क्स और स्टैटिक्स एंड प्रोबेबिलिटी आपका 3 मार्क्स का रहेगा। तो टोटल आपका ये 40 मार्क्स हो गया। और उसके बाद आपका इंटरनल असेसमेंट ये 10 मार्क्स का रहेगा। अब देखो इंटरनल असेसमेंट यहाँ पर किस तरह से है, फर्स्ट टर्म का अपना अलग इंटरनल असेसमेंट होगा, सेकंड टर्म का अपना अलग इंटरनल असेसमेंट होगा। जैसा कि मैंने पिछली वीडियो जो सोशल साइंस की बनाई थी उसमें आपने देखा था कि वहाँ पर ओवरऑल 20 मार्क्स का इंटरनल असेसमेंट एक ठो होगा, लेकिन यहाँ पर जैसे साइंस के केस में मैंने दिखाया था कि साइंस के केस में भी फर्स्ट टर्म का इंटरनल असेसमेंट अलग और सेकंड टर्म का अपना अलग होगा। ठीक है, तो 10 मार्क्स का इंटरनल असेसमेंट फर्स्ट टर्म में हो जाएगा और 10 का सेकंड में हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से पूरा मिलाकर 40 मार्क्स का आपका बोर्ड का हो गया और 10 मार्क्स इंटरनल का हो गया, तो टोटल इस तरह से 50 मार्क्स हो जाएगा फर्स्ट टर्म का, ये इत-, इस तरह से इतना कंप्लीट हो जाएगा। फिर सेकंड टर्म का भी इसी तरह से हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं कि कौन-कौन सा चैप्टर है, क्या-क्या चीज़ें इसमें से रिमूव हुई हैं, वो सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। तो अगर आप बुक लेकर बैठे हो, बुक में मार्क कर सकते हो या कहीं पर नोट डाउन कर सकते हो ये सारी चीज़ें। तो इंटरनल असेसमेंट आप देख सकते हो, पीरियोडिक टेस्ट आपके होंगे, जनरली आपके 3 टेस्ट होते हैं जिसमें 2 जो आपके बेस्ट होंगे उसके मार्क्स का एवरेज निकाला जाएगा और देखा जाएगा कि 3 मार्क्स में आपके कितने मार्क्स बन रहे हैं। इस तरह मल्टीपल असेसमेंट में बहुत सारी चीज़ें हो गई, क्विज हो जाता है, डिबेट हो जाता है, ठीक है, इस तरह से रिलेटेड जो चीज़ें होती है वो 2 मार्क्स कैरी करेंगी। और पोर्टफोलियो आपका क्लास वर्क, इस तरह से असाइनमेंट वगैरह हो गया, ये आपके 2 मार्क्स में आ जाता है। फिर आपका जो प्रैक्टिकल वर्क होगा, ठीक है, एक्टिविटीज़, प्रैक्टिकल वर्क, ये आपका 3 मार्क्स का होगा। इस तरह से आपका 10 मार्क्स हो जाएगा। तो अब चलिए पहला चैप्टर आप देखते हैं, रियल नंबर। ठीक है, इसमें क्या रिमूव हुआ है, क्या पढ़ना है, वो हम सिर्फ डिस्कस कर लेते हैं, बाकी पूरा syllabus देखने की ज़रूरत नहीं है। तो इसमें जो है एक्सरसाइज 1.1 ये आपको नहीं करनी, यानी ये एक्सरसाइज ना सॉल्व करनी है ना इससे पहले जो कॉन्सेप्ट दिया है उसे आपको पढ़ना है। ठीक है, फिर हम बात कर लेते हैं एक्सरसाइज 1.2 की, इससे रिलेटेड आपको कॉन्सेप्ट भी पढ़ना है और ये एक्सरसाइज भी आपको सॉल्व करनी है। ठीक है, तो जनरली मैं आपको एक्सरसाइज बेस्ड ही बताऊंगा, क्योंकि उससे आपको आसानी रहेगी कि कौन सी एक्सरसाइज आपको करनी है, कौन सी नहीं करनी है। और सीधी सी बात है, जो एक्सरसाइज आपको करनी होगी उसकी जो कॉन्सेप्ट होगा वो भी पढ़ना पड़ेगा, और जिसको नहीं करना होगा उसका कॉन्सेप्ट भी आपको प्रिपेयर नहीं करना है। फिर 1.3 वाली जो एक्सरसाइज है उसको आपको नहीं करना है, 1.4 वाली एक्सरसाइज आपको करनी है, ठीक है। 1.3 आपको इसलिए रिमूव कर दिया क्योंकि इसमें जो है प्रूफ वगैरह होता है, तो अब चूंकि एमसीक्यू बेस्ड होगा इसमें प्रूफ कहाँ से कर सकते हैं, इसीलिए 1.3 को रिमूव कर दिया। अब सेकंड चैप्टर पे आप आ जाओ, पॉलिनॉमियल्स। इसमें आपको क्या करना है, आपकी एक्सरसाइज जो 2.1 है वो आप करोगे, पूरी थ्योरी वगैरह सब। 2.2 ये भी आपको करना है, 2.3 आपको नहीं करना है, ठीक है। 2.3 की एक्सरसाइज और उससे जो रिलेटेड कॉन्सेप्ट है उससे पहले जो दिए गए हुए हैं वो आपको पूरा नहीं करना है। फिर आपका जो 2.4 है वो ऑप्शनल एक्सरसाइज है, और अगर आप बुक खोल कर बैठे होगे तो आप देख सकते हो, तो जो ऑप्शनल लिखा होगा ऑप्शनल के ऊपर स्टार बना होगा, और स्टार का क्या मतलब है उसका नीचे आपको दिख रहा होगा, आप पढ़ सकते हो कि these exercise are not from the examination point of view, यानी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये जो ऑप्शनल वाली एक्सरसाइज है इंपॉर्टेंट नहीं है। फिर भी आप करना चाहते हो तो आप कर लेना, आपकी मर्जी। तो मैं ऑप्शनल वाले को यहाँ डिस्कस नहीं करूंगा क्योंकि वो पहले से ही एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। तो आपको 2.1 करनी है, 2.2 करनी है इस चैप्टर में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब थर्ड चैप्टर देख लेते हैं, pairs of linear equations in two variable. इसमें सब कुछ आपको पढ़ना है, बस एक चीज रिमूव हुई, एक मेथड रिमूव हुआ है। तो यहाँ देख सकते हो आपको सब्सटीट्यूशन मेथड पढ़ना पड़ेगा, एलिमिनेशन मेथड आपको पढ़ना पड़ेगा। एक मेथड आपको और दिया हुआ है क्रॉस मल्टीप्लिकेशन वाला, वो आपको नहीं पढ़ना है। अब एक्सरसाइज आप 3.5 जो ओपन करोगे तो वहां आपको क्वेश्चंस दिए होंगे जिसमें कह रहा होगा कि आप इसको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड से करो, तो वो सारे क्वेश्चन आप क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से नहीं बल्कि दूसरे मेथड से अप्लाई करके कर लेना, ठीक है। एज ए प्रैक्टिस आप हो जाएगी, ठीक है। बाकी ये मेथड क्या होता है वो आपको नहीं पढ़ना है, ठीक है, ना ही उस मेथड को यूज करके कोई क्वेश्चन करने हैं। बाकी सब कुछ पढ़ना है, कुछ रिमूव इसमें नहीं है। फिर आ जाते हैं हम कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में, आपको लाइंस देखना है, यानी बात हो रही है आपके सेवेंथ चैप्टर की। इसमें आपको क्या करना है, तो इसमें आपको 7.1 वाली एक्सरसाइज करनी है, 7.2 वाली एक्सरसाइज करनी है, यानी उससे रिलेटेड थ्योरी वगैरह सब पढ़ना है। और 7.3 वाली एक्सरसाइज आपको सॉल्व नहीं करनी है क्योंकि वो एरिया से रिलेटेड है, एरिया ऑफ ट्राइंगल से रिलेटेड, इसलिए आपको उसको नहीं करना है, ठीक है। फिर हम आ जाते हैं ज्योमेट्री वाले सेक्शन में। इसमें आपको ट्राइंगल्स, ये चैप्टर आपका चैप्टर नंबर 6 होगा, तो चैप्टर 6 आप ओपन कर सकते हो। इसमें क्या करना है, चैप्टर 6 का देखो सब कुछ पढ़ना है, कोई चीज़ इसमें रिमूव नहीं हुई है। बस इसमें करना क्या है आपको, देखो अलग अलग थ्योरम्स दिए होंगे, ऑलमोस्ट आपके 9 थ्योरम्स दिए होंगे, जिसमें से आपका जो थ्योरम नंबर 1 है उसका प्रूफ आपको प्रिपेयर करना है। यानी थ्योरम तो सब आपको पता होने चाहिए, उस थ्योरम से रिलेटेड क्वेश्चंस भी आपके आएंगे, सारे जो थ्योरम्स दिए हुए हैं, लेकिन जो प्रूफ आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं वो आपका जो फर्स्ट थ्योरम है, यानी थ्योरम नंबर 6.1, इसका प्रूफ आप याद तैयार कर लेना, और थ्योरम 6.8 इसका प्रूफ आपको प्रिपेयर करना है, ठीक है। बाकी सबका प्रूफ नहीं याद रखना है, थ्योरम आपको मालूम होने चाहिए, उससे क्वेश्चंस आपको आने चाहिए, ठीक है। तो यहाँ देख सकते हो ये थ्योरम नंबर 8 है, इसका प्रूफ भी आपको प्रिपेयर करना है। अब आपके सामने सवाल ये होगा कि फर्स्ट टर्म में तो एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चंस आएंगे, तो प्रूफ कैसे तैयार करना है। तो देखो मुझे जो समझ में आती है बात वो ये कि आपका जो मेन एग्जाम होगा टर्म 1 का, उसमें तो क्योंकि एमसीक्यू बेस्ड है तो प्रूफ नहीं आएगा, लेकिन जो आपका इंटरनल असेसमेंट होगा वहां जो पीरियोडिक टेस्ट होगा उसमें हो सकता है कि आपका प्रूफ दे दे, यानी स्कूल लेवल पे जो एग्जाम होगा उसमें आपका प्रूफ दिया जा सकता है। और प्रूफ अगर आएगा तो यही थ्योरम नंबर 1 और थ्योरम नंबर 8 से ही पूछा जा सकता है। बाकी जो थ्योरम्स दिए हैं उसके प्रूफ आपके पीरियोडिक टेस्ट में भी नहीं पूछे जाएंगे, ठीक है। तो I think ये बात आपको क्लियर हो गई होगी। बाकी और डिटेल के लिए अपने स्कूल के टीचर से बात कर लेना, वो ज़्यादा आपको इस बारे में क्लियर बता पाएंगे, क्योंकि इंटरनल असेसमेंट का मामला है। बाकी मेन वाले में तो प्रूफ वगैरह नहीं आएगा, कोई प्रूफ नहीं आएगा, ठीक है। अब ट्रिग्नोमेट्री की हम बात कर लेते हैं। इसमें आपका चैप्टर 8 की अगर हम बात करें, इंट्रोडक्शन टू ट्रिग्नोमेट्री, इसमें तो देखो सब कुछ है, कुछ रिमूव नहीं हुआ है, बस एक चीज़ रिमूव हुई है, ठीक है। देखो ये 30 डिग्री और 45 डिग्री 60 डिग्री की वैल्यू आपको मालूम होनी चाहिए। 0 डिग्री और 90 डिग्री की वैल्यू ये syllabus में नहीं है, और ये हटा कर भी मतलब कोई एहसान नहीं कर दिया, एक छोटी सी वैल्यू है उसको याद करके कोई बहुत बड़ा काम नहीं हो जाएगा। तो यहाँ से रिमूव जो किया है तो बहुत छोटी सी चीज़ रिमूव है। बाकी अगर ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज़ की हम बात करें तो इसमें आपका जो 8.3 वाली एक्सरसाइज है वो रिमूव हो गई है, ठीक है। अब आ जाते हैं मेंसुरेशन में एरिया रिलेटेड टू सर्किल, यानी आपका जो है चैप्टर नंबर 12, इसमें भी सब कुछ पढ़ना है। बहुत बड़ा एहसान सीबीएसई ने कर दिया कि बस एक डिग्री की प्रॉब्लम हटा दिया, ठीक है, सिर्फ दिखाने के लिए। तो यहाँ देख सकते हो कि आपका 60 डिग्री और 90 डिग्री का आपको पढ़ना है, 120 डिग्री वाला जो आपकी बुक में दिया हुआ है वो आपको नहीं पढ़ना है, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको जब चैप्टर पढ़ोगे तो ज़्यादा क्लियर हो जाएगी कि वन, वन ट्वेंटी डिग्री वाला क्या है, ठीक है। तो इतना बस याद रखना कि 120 डिग्री वाला आपको नहीं पढ़ना है, 60 डिग्री और 90 डिग्री वाला पढ़ना है इसमें, बाकी सब कुछ है। फिर आपका इस टर्म में यानी फर्स्ट टर्म के लिए जो लास्ट चैप्टर है आपका प्रोबेबिलिटी, इसमें सब कुछ पढ़ना है, कोई भी चीज़ रिमूव नहीं है, ठीक है। तो आपने नोट कर लिया होगा, I think आपको चीज़ें क्लियर भी हो गई होंगी। सेकेंड टर्म वाली वीडियो एक दो दिन में आ जाएगी। तो मैंने साइंस और सोशल साइंस के भी syllabus की वीडियो अपलोड कर दी है, अगर आपने नहीं देखा डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से आप देख सकते हो। ओके, तो आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए, अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। ओके, तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.